तो bihar sarkar की हिस्सेदारी केवल 24 प्रतिशत है और सेंटर से छिहत्तर प्रतिशत राशि मिलती है। ये बिहार गवर्नमेंट का रेवेन्यू का डाटा है। माननीय मुख्यमंत्री जी थोड़े भी सक्षम नहीं हो पा रहे हैं लगता है बिहार चलाने में, और इसीलिए बिहार एकमात्र राज्य है जहां पचहत्तर प्रतिशत से अधिक की राशि केंद्र के सहयोग से मिलती है। माननीय मुख्यमंत्री जी को विचार करना चाहिए कि कोई अच्छे व्यक्ति को वित्त मंत्री बनाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar InShots, मैं हूं आपके साथ रोहित। बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला है और साफ-साफ कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार झूठा आरोप लगाते हैं केंद्र सरकार पर और झूठ बोलते हैं। और वहीं उन्होंने ये भी कहा कि केंद्र सरकार हमेशा से bihar sarkar को आर्थिक मदद करती है, लेकिन ये लोग झूठ बोलते हैं। क्या कुछ कर रहे हैं संजय जायसवाल, अब देखिए इस वीडियो में।
बात कल से हमें देखने को मिल रही है और वह है कि माननीय मुख्यमंत्री जी यह कह रहे हैं कि हमें केंद्र से सहायता नहीं मिलती है और हमें लोन लेने में दिक्कत है। सत्रह वर्षों से भारतीय जनता पार्टी के वित्त मंत्री बिहार को चलाते थे और कभी इस तरह की दिक्कत नहीं हुई। तो माननीय मुख्यमंत्री जी को बताना चाहिए क्या उनके मंत्री इतने अक्षम हैं कि आज अचानक वित्त की कमी उनको हो गई है। दूसरा जो वह लगातार गलत बयानी कर रहे हैं वह है कि केंद्र सरकार मदद नहीं करती है। केंद्र सरकार का यह bihar sarkar का डाटा है, खुद bihar sarkar ने इसको जारी किया है। bihar sarkar खुद मानती है कि उसके द्वारा अपने से जो पैसा कलेक्शन होता है वह इकतालीस हज़ार तीन सौ सतासी करोड़ होता है। इसके अलावा छः हज़ार करोड़ का bihar sarkar अलग से प्रबंध कर पाती है। केंद्र से राजस्व में bihar sarkar को चूँकि जीएसटी के कारण ही उनको इक्यानवे हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ मिलता है। उसके अलावा जिस राज्य का पूरा कलेक्शन इकतालीस हज़ार करोड़ के लगभग में हो, उसको सेंटर केंद्र जो है वो मदद के रूप में, आर्थिक मदद के रूप में इस वर्ष भी अंठावन हज़ार करोड़ रुपए दे रहा है और कुल एक लाख छियानवे हज़ार करोड़ में अगर समझें तो bihar sarkar की हिस्सेदारी केवल 24 प्रतिशत है और सेंटर से छिहत्तर प्रतिशत राशि मिलती है। ये बिहार गवर्नमेंट का रेवेन्यू का डाटा है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी थोड़े भी सक्षम नहीं हो पा रहे हैं लगता है बिहार चलाने में, और इसीलिए बिहार एकमात्र राज्य है जहां 75% से अधिक की राशि केंद्र के सहयोग से मिलती है। महाराष्ट्र जैसे राज्यों को मुश्किल से 28% राशि उनकी केंद्र से मिलती है। उसी प्रकार वह कहते हैं कि योजनाओं में साथ नहीं होता है। 19 दिसंबर को मैंने <clears throat> प्रश्न पूछा था केंद्र सरकार से कि क्या बिहार को मदद नहीं कर रहे हैं। <clears throat> यह लोकसभा का प्रश्न संख्या उन्नीस है और केंद्र ने 105 योजनाओं की पूरी फेहरिस्त लोकसभा के पटल पर रखी है कि हम 105 योजनाओं में बिहार सरकार को मदद कर रहे हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरा एक ही आग्रह होगा कि केंद्र के द्वारा इन 105 संस्थाओं योजनाओं में जो मदद मिली है वह अच्छे से करें, और अगर उनका वित्त मंत्री इतना अक्षम है, क्योंकि वो चार साल पहले भी विरोधी दल में थे, लेकिन यह पहली बार है कि उनके लगता है वित्त मंत्री बने हैं, इसलिए अगर वह बिहार का वित्तीय संचालन नहीं कर पा रहे हैं तो यह दुखद बात है। माननीय मुख्यमंत्री जी को विचार करना चाहिए कि कोई अच्छे व्यक्ति को वित्त मंत्री बनाएं और बिहार की जनता को बरगलाने का काम नहीं करें। यहाँ जो भी विकास हो रहा है वह सब केवल और केवल केंद्र की राशि से हो रहा है, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी लगातार अटकाने, लटकाने और भटकाने का काम कर रहे हैं। चालीस हजार करोड़ की वह गति शक्ति योजना हो, चाहे वह दरभंगा का एम्स हो, चाहे वह पूर्णिया का, बिहटा का, दरभंगा का एयरपोर्ट हो, जितने भी केंद्र के योजनाएं हैं उन सब को रोक करके केवल और केवल बिहार को नुकसान पहुंचाने का काम माननीय मुख्यमंत्री कर रहे हैं।
तभी आपने देखा जो बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं संजय जायसवाल, उन्होंने साफ साफ कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार झूठा आरोप लगाते हैं केंद्र सरकार पर। केंद्र सरकार हमेशा से बिहार सरकार को आर्थिक मदद करते आ रही है। वहीं आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ साथ बिहार सरकार में वित्त मंत्री विजय चौधरी पर भी निशाना साधते नजर आए संजय जायसवाल। और क्या कुछ कह रहे थे अपने इस वीडियो में देखा। बस इसी तरह की तमाम खबरों के साथ अपने साथ जुड़े रहे, तब तक के लिए धन्यवाद।